वह सर सच बात बताओ सुजन मुझे पहले तुम पे बहुत गुस्स आया और मैंने तुम्हें कम्पनी से निकालने का मानस बना लिया था लेकिन जब तुम्हारी मान आके मुझे बताया कि तुम्हारी तव्यत मान तो यह सब जानकर मुझे बहुत अफसोस हुआ खेर यह सब छोड़ो और बताओ कम्पनी कब से जॉइन कर रहे हूँ मैं क्या कहूँ सर जैसा हम उचे समझे ठीक है कल से आजाओ थेंक्यू सर थेंक्यू सर थेंक्यू सर ओके शाम पैकिंग सैकिंग हो गई हाँ भाई आरे जल्दी कर यार आपकी ब्राउन वाली पैंट कहा है भाई आरे यही दख्योंगी मेज पैर कही है हाँ मिलगी भाई शाम पैकिंग हो गई हाँ मान सूरज हाँ मा तयारी हो गई बेटा बेटा मुझे तुम लोगों से एक बात कहनी है बेटा तुम दोनों बाहर जा रहे हो एक बात बतानी है अब तुम दोनों बड़े हो गई हो बड़े होने के साथ सा जुम्मेदारियों का सिलसिला भी शुरू हो जाता है बेटा यही वो उम्र है जिसमें लियाओ फैसला अपने भविशे की दिशा तै करता है और जीवन में सुख दुख का सबब बनता है बेटा इस समय जो व्यक्ति अपने कैरियर को लेकर लापरवा रहता है वो जिन्दगी में कभी सफल नहीं होता है बेटा खुब मन लगा कर पटना खुब मन लगा कर काम करना जाओ बेटे बेटा बेटा है चल चल पड़ा पड़कर खुब मन लगा कर पटना खुब मन लगा कर काम करना चल चल आजा प्राप कर दो झाल प्राप प्राप वीजिए झाल झाल